ननद बनी बहु पाठवान ननद और भावी का रिष्टा तेल और पानी की तरह होता है। दोनों आपस में कभी एक साथ घुल नहीं सकती। कहते हैं अगर आपकी ननद अच्छी हो तो आपकी सिसुराल की आदे से ज्यादा परिशानी तो यूहीं खत्म हो जाती है। लेकिन अगर आपकी ननद को आप पसंद नहीं आ रहे हो तो ये समझ लीजिए कि एक सिसुराल में एक बहु के लिए रोज एक नई जंकी तयारी करनी होती है। अब हमारी फ्रीटी को ही ले लीजिए। वो जब से शादी करके आई है तब से उसकी ननद तो जैसे उसके पीछे ही पड़ गई है। ये लीजी मम्मी जी ये साड़ी आपकी लिए। बहुत सुनदर है बेटा। ये रंग मुझ पे खुब जचेगा। क्या जचेगा मम्मी, मुझे तो ये साड़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं आई। क्या भाबी आपकी चोइस ना बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। असा नहीं कहते है पिंकी, इतनी अच्छी सा आड़ी तो है, अच्छा, तो तुम ये देखो पिंकी, तुम्हें ये कैसा लगा सूट, ये मैं तुम्हारे लिए लाई हूँ, इसके साथ माचिंग जुमके भी है, ये कैसा ये रंग का सूट है, अब जान बुझकर ये गंदा स रंग लाई है न मेरे लिए, जिसे मैं इसे पहनू तो अच्छी ना दिखू, देखा ममी, ये आने से ही कैसा बढ़ताओ कर रही है मेरे साथ, अरे नहीं, नहीं, तुम मुझे गलत समझ रही हो, तुम्हें एक काम करो, तुम्हें जो भी सूट इन में से अच्छा लगता है वो तुम रख लो, पेंकी, देख कितना खाल रख रही है तेरा, और तुम है कि, चल आप जो भी सूट चाहिए, ले ले इसमें से, हाँ, पहले कहेंगी कि सूट ले ले, फिर कहेंगी ना नतनी मेरा सूट ले लिया, मैं सब समझती हूँ इनकी चलाकियों को, नहीं चाहिए यह मुझे कुछ भी, जा रही हूँ मैं, और पिंकी वहाँ सोट कर चली जाती है, मामी जी, सच में मेरा सा कोई इरादा नहीं था, और मुझे अनुछ ने बताया था, कि यह पेंकी का पसंदीदा कलर है, इसलिए मैंने सबसे सुन्दर सूट ही उसके लिए पसंद किया था, आरे नहीं बहू, तुमारी गल्दी बिल्कुल भी नहीं है, पिंकी का स्वभाव है कुछ ऐसा है, तुम चिंता मत करो, धीरे धीरे वो सब समझ जाएगी, जी मामी जी, मैं कोशिश करूँगी कि मैं उसका दिल जीट पाऊ, पिंकी को हर छोटी बात पे प्रिती से अच्छी हो रही है, क्या बना आज, खुश बुथो, कमरे के अंदर तो का रही है, मैंने आज पिंकी की पसंद की छोले बटूरे बनाएं, दीखा मा, अब भी ये मुझे दुखरी करना चाहती है, और आप क्या किया प्रितीन है, आज तो तो तेरी पसंद के छोले बटूर बनानी थी जिससे मैं खाना सकू और मेरा मन जलता रहे अरे पिंगी वो मुझे नहीं पता था कि तुम्हारे पेट में दर्द है नहीं तो मैं छूले बनाती नहीं सच में बैस बैस अब ज्यादा सीधी बनने का नाटक मत कींजी आप मैं आपको खुब अच्छी से पैचान ग कि तु इसे कुछ भी कहेगी देखा मा आज तक भाईयों ने मुझे कभी नहीं डाटा और आज भावी क्या आती मुझे पर चिलाने लगे ये है भावी जो मेरे खिलाव बढ़काती रहती है तब ही तो प्रीती ने मुझे से आज तक तेरे बारे में कुछ नहीं का पिंकी तेरे हरकते ही असी है पिंकी अब सच मेना बहुत ज्यादा हो रहा है प्रीती तेरे साथ इतना अच्छा चलती है फिर भी तु हर बार उसी को गलत साबित करती रहती है हाँ मैं ही गलत हूँ बाबी ही सह चली चाती हूं मैं यहां से यहीं चाती हूं ना पिंकी देखो गुसा मत हो मैं तुमसे सौरी कहती हूं चीके आजाओ बैट जाओ यहां बैटो प्लीज कुछ खालो नहीं यह सब करने की न कोई ज़रूरत नहीं है सबकी डाट से पेट बहर गया मेरा प्रीती को इस बात से काफी बुरा लगा कि उसकी वज़े से पिंकी को डाट पड़ी और सबका मूड भी खराब हो गया प्रीती सब कुछ ठीक करना चाती थी पर वो जो भी करती पिंकी को कुछ भी पसंद नहीं आता था अनुझ मैं सोच रही थी कि हम कहीं बाहर चलते हैं हाँ पिक्चर देखने चलते हैं बहुत वर्दो गया नहीं गया न चलो मसाएगा चलो पिंकी तुम भी हमारे साथ चलो तुम्हारा भी मोड अच्छा हो जाएगा हाँ चल तुभी तेयार हो जा हम तीनों साथ में चलते ह नहीं मुझे नहीं जाना आप दोनों जाओ अरे जाना तुझे भी तो पिक्चर देखना कितना पसंद है न जा भाई और भाबी के साथ देख करा पिक्चर हाँ चलो ना पिंकी यह मूवी तुम्हें बहुत पसंद आएगी इसमें तुम्हारे पसंदिदा कालाकार है ठीक ह चलती हूँ प्रीती अनुज और पिंकी तीनों फिल्म देखने जाते हैं पर जब वहां से लॉटते हैं तो पिंकी गुस्सा हो जाती है और अपनी मां से शिकायत करने लग जाती है मैंने कहा था ना ये जितनी सीधी दिखती है उतनी है नहीं अरो आप क्या हो गया आप क्यों तेरा मुड़ खराब लगा पड़ा है मैं इनके साथ फिल्म देखने गई थी तब पता नहीं भाबी भाईया से क्या बार बार कान में कह रही थी दोनों आपस में कुछ बात किये जा रहे थी अर्य है उन दोनों की नई नई शादी हुई है कुछ कर रहे होंगे बात है इसमें इतना बड़ा मसला बनाने की क्या जोरत है पिंकी मैं आपको कह रही हूँ आपकी बहु सही नहीं है ये भाईया को आपसे छीन लेगी मा आपने देखा है न कैसे भाईया भावी के इशारों पर नाच दे है ऐसा कुछ भी नहीं है पिंकी पता नहीं क्यों तुझे प्रिती से इतने दिखकत है वो अच्छी लड़की है और अच्छी बहु भी है क्यों उसे गलत साबित करती रहती है क्योंकि मैं आज कलकी लड़कीं को जानती हूं मा वो जैसी दिखती न वैसी होती नहीं है अरे मा तुम बहुत सीधी हो इसलिए भावी को पैचान नहीं पारी तुझे तो पहले दिन से हिपरिती पसंद नहीं इसलिए जब आप देखो उसके पीछे पड़ी रहती है मेरी बात याद रखना एक दिन तु ही कहेगी कि मेरी भावी से अच्छी कोई ने ऐसा दिन कभी नहीं आएगा मा क्योंकि मैं जानती हूं प्रिती भावी कैसी है पिंकी को प्रिती पर थोड़ा सा भी विश्वास नहीं था अब ये जलन कह लीजिए या कुछ और पिंकी ने कभी भी प्रिती की किसी भी बात को सही नहीं माना उसे हमेशा लगता था कि प्रिती कोई ना कोई चाल चल रही है धीरे धीरे प्रिती ने भी हाँ, अब तो आप खुशी होंगी ना भावी, अब तो मैं इस घर से जा रही हूँ, आपको परिशान करने वाला, आपको ताने मानने वाला, अब कोई नहीं होगा यहाँ अरे पिंकी, तुम ऐसा क्यों क्या रही हो, तुम्हारे जाने के बाद मैं तुम्हें बहुत मिस्स करूँगी, सच में, हमारे बीज, जो ये खट्टी मिठी नोगचों होती है न, उसे भी मैं बहुत याद करूँगी हाँ, बस ये तो उपर से दिखाने के लिए है, बाकि पुरा सच मैं भी जानती हूँ, आप तो मेरे शादी की दिन का ही इंतिजार कर रही होगी, कि कब मैं इस घर से जाओ, और कब आपका इस घर पर हुकम चले तेरी खुद की शादी होने वाली है अब, फिर भी तुझे रिष्टों का मतलब अब तक नहीं समझाया आप इंकी, अब तो मुझे लगता है कि तुझे शादी के बाद ही रिष्टों की कदर होगी आपनी तो कभी अपनी बेटी की साइड ली ही कहा है मा, बस जब देखो बहु की साइड लेती रहती है मैं जहां सच होता है, उसी की साइड लेती हूँ, बस तुम मेरी बेटी है, इसलिए समझा रही हूँ प्रीती ने हमेशा तेरा अच्छा चाहा है तो हमेशा से उसे गलत साबित करने पर तू ली रहती है हाँ हाँ मैं ही तो विलन हूँ ना इस गर की अब सब लोग खुश हो जाईए मैं जा रही है अपने से सुराल अब तो आप तीनों सुकून से रहना यहाँ अरे कब आएगा वो दिन पता नहीं क्यों इसकी शादी का दिन इतनी देरी से क्यों रखवाया मा जल्दी मुरद निकलवाना चाहिए था ना इसका पती भी सुचेगा जितने दिन मुझसे दूर रहे है उतना अच्छा है अरे चुप करना मत छेड़ से अब तो कुछ ये दिनों के लिए है यहाँ पर हाँ फिर पे इसकी जबान कड़वी की कड़वी है आपको तो रुकी अब ही बता दियू मैं हस्ते खेलते पिंकी की शादी का दिन भी नजदी का गया और अब उसकी विदाय होने जा रही है प्रिती की शादी के बाद से ही पिंकी जो उसकी छोटी ननद है उसे हमेश्वाए गलत बहु साबित करने पे थूली रहती थी अलाकि प्रीती की सास बहुत अच्छी है उसे पता है कि उसकी बेटी ही प्रीती के पीछे पड़ी रहती है अब पिंकी के शादी हो गई है और उसकी विदाय होने जा रही है पिंकी मैं जानती हूँ मैं कभी भी तुम्हें ज्यादा पसंद नहीं आई लेकिन फिर भी मैं कहूंगी कि अगर तुम्हें कभी भी किसी चीज़ की जरूरत हो तो मैं हमेशा तुम्हारे लिए तैयार हूँ तुम्हें कभी भी लगे कि तुम्हें किसी की मदद की जरूरत है तो मुझे बे जिज़क कह सकती हो मुझे नहीं लगता मुझे कभी आपके मदद की जरुवत पड़ेगी देख बिटा अब तेरी शादी होने वाली है मैं जानती हूँ तू सब कुछ अच्छे से संभालेगी लेकिन तू ये मत भूलना तेरे माई के वाले हमें इशा तेरे साथ है ठीक है? ठीक है मा और पिंकी की शादी पड़े धुमधाम से होती है उसका पती भी काफी अच्छा था लेकिन उसकी सास बहुत ही तेज थी और स्ट्रिक भी थी क्योंकि पिंकी को अपी घर संभालने का इतना अनुवव नहीं था इसलिए उसकी सास उसे काफी तारे मारती थी जो पिंकी सबको अपने इशारों पर नचाती थी अब वो अपनी सास से बहुत डरती थी एक दिन जब पिंकी अपनी मा से फोन पर बात कर रही है अरे क्या हुआ तो इत्ती परेशान क्यों लग रही है फिर तेरे सास ते कुछ कहा क्या अरे मा मेरी सास तो इत्ती सकते कि क्या ही बताओ तुम्हें उन्हें तो हर काम एक तम सही से पॉफेक्ट करना पसंद है और तुम तो मुझे जानती हो मैंने आज तक कभी ये सब किया ही नहीं इसलिए वो मुझसे ज्यादा खुश नहीं है उखड़ी उखड़ी रहती है मुझसे तो पिंकी तुझे काम ठिक सकना चाहिए ना फिर मैंने कहा था कि पृती से सब कुछ सीख ले पर तु कहा मानने वाली है मेरी बात को पिर माम अब ते एक नहीं मुसिबत आ गई है उससे कैसे निप्टू समझ में नहीं आ रहा अरे क्या हुआ ऐसा मेरी सास ने आज श्राम को अपनी सहलियों को बुला लिया है खाने पे और कहा है कि वो उनकी खास सहलिया है तो उनके लिए कुछ स्पेशली बनाओ मैं अगर मेरी सास के सहलियों को खाना पसंद नहीं आया तो मेरी सास तो मुझसे और भी ज़्यादा खुस्सा हो जाएंगी समझ में नहीं आ रहा क्या करूँ अरे ये तो बहुत बड़ी समस्या ले ली तुना अपने सर पह कावेरी पिंकी से बात कर रही थी कि पृती उन दोनों की बाते सुन लेती है ममी जी जरह फोन मुझे तो दीजिये मैं बात करती हूं पिंकी से हलो पिंकी एक काम करती हूं मैं अभी तुम्हारे घर आ जाती हूं वैसे भी इस वक्त तुम्हारी सास मंदिर जाती है न और उन्हें आने में दो घंटे तो लगती ही है इतने में मैं तुम्हारी सास के सहलियों के लिए अच्छी अच्छी डिशिस बना दूगी ठीक है आप सेच में कर लेंगी ना ये सब हाँ हाँ मैं बहुत सारी चीज़े बना लीती हूँ मैं अभी आ जाती हूँ तुम्हारे से सुराल प्रिती फोन रखती ही तुरंत पिंकी की मदद के लिए जाने लगती है तब ही उसकी सास उसे रोक लेती है क्या हूँ ममे जी? पिंकी ने हमेशा तुझे गलत साबित किया तुझे कितने ताने सुनाए पर आज तुझे की मदद करने जा रही है वो भी भी ना सोचे ममे जी पिंकी मेरी चूटी बेहन जैसी है हाँ हमारे बीच खटी मीठी नोग चोग होती रहती है पर इसका मतलब ये नहीं कि वो मुसिबत में हो और मैं उसकी मदद भी ना करूँ तुझे सच में बहुत अच्छी है परिती बहुँ और देखना पिंकी को भी ये एसास जल्द ही हो जाएगा अच्छा मैं चलती हूँ ममी जी इससे पहले कि पिंकी की सास आ जाए मुझे सारी तैयारिया भी तो करनी है प्रिती पिंकी के मदद करने उसके ससुराल पहुँच जाती है पिंकी ये देखकर काफे खुश होती है ये लो मैंने छोले भटूरे, ब्रेड रोल्स और चाट भी बनाती है तुम बस ये सब उनको परोज देना ठीक है अब मैं चलती हूँ कहीं तुम्हारी सास नहां जाए भाबी, आज के लिए थैंक यू आरे थैंक यू की कोई जरूरत नहीं है पिंकी मैंने कहा था ना तुम्हें किसी भी चिस की जरूरत हो तो मुझे बे जिज़क कह सकती हो मैं हमेशा तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ ठीक है अब चलू मैं पिंकी ने पहली बार प्रीती को थैंक क्यू कहा था और जब उसने वो नाश्ता अपनी सास और उनकी सहलियों के सामने रखा तो उसकी सहलियों को नास्ता बहुत पसंद आया यह देखकर पिंकी की सास में बहुत ज़्यादा खुश हो गए आज मेरी सहलियों को तुमारे हाथ का खाना बहुत पसंद आया है बतारिफ कर रही थी तुमारी आप भी खुश है ना मम्मी जी मुझसे आज पहली बार लगा कि तुमने कुछ अच्छा काम किया है देखो मैं चाहती हूँ कि आगे भी ऐसी अच्छी से काम करती रहो जी जी मम्मी जी मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं आपको कभी नाराज ना करूँ अच्छा मैं सोच रही थी उस दिन तुम कह रही थी ना कि तुम्हे तुम्हारे माई के जाना है तो हो आओ कुछ दिनों के लिए सच मम्मी जी थांक य। थांक य। थांक य। थांक य। और मैं यह कह रही थी कि अगर तुम माई के जाही रही हो तो वहाँ से मेरी बेहन की बेटी की शादी की शॉपिंग भी कराना, ठीक है? शॉपिंग? हाँ, क्यों तुम्हें याद नहीं? अगले महिने मेरी बेहन की बेटी की शादी है, तो उनके लिए भी तौफ़े लियाना, और अपने लिए भी अच्छे कपड़े और मेरे लिए भी शॉपिंग कराना, मैंने देखा है, तुमने अपनी शादी में जो कपड़े पहने थे और तौफ़े लाए थे, वो काफी अच्छे थे, वो तो प्रीदी भावी ने सब किया था, आज इतनी दिनों बार मेरी सास मुझसे खुश है, अगर ना कह दूँगी, तो फिर से मुझसे नाराज हो जाएंगी, हाँ बोल देती हूँ, पिंकी ने अपनी सास को हाँ तो बोल दिया, लेकिन उसने अपनी शादी में जूबी कपड़े पहने थे, वो सब प्रीती ने उसके लिए लाए थे, शाम को आकाश उसे माई की छोड़ाता है, क्या हुआ बिटा, जब से आई है ताब से देख रही हूँ, इतनी परेशान लग रही है, कोई बात है क्या? अरे मा, मेरी सास दे मुझे पर भरुसा करकी, मुझे अपनी बेहन की बेटी की शादी की तैयारियों का काम सौपा है, उन्हें लगता है कि मिरी शादी में मैंने जो कुछ भी लाया था, जो भी कपड़े पहने थी, वो सब मैंने किया था, तो तुने अपनी सास को बताया नहीं, कि वो सब तेरी भावी ने किया था, तेरी शादी में? नहीं मा, मैंने सुचा कि पहली बार तो वो मुझे से खुश हुई है, अगर मैंने कह दिया कि मुझे नहीं आता, तो मुझे और नाराज हो जाएंगी. तो ठीक है, कोई बात नहीं, प्रीती है ना, हम उससे मदद ले लेंगे, वो मनाने ही करेगी. नहीं मा, पहले भी उन्होंने मेरी बहुत मदद की है, फिर से मदद मांगूँगी तो मेरी ही बेज़दी हो जाएगी. बेज़दी? बेज़दी कैसे इसमें? मैंने आज तक भावी को कितना कुछ कहा है, हमेशा से उनको गलत बहू, गलत भावी साबित किया है, और शादी की बात, अब मैं उनसे रोज-रोज मदद मांगने लगी हूँ, अब तो वो मुझे ताना मारेंगी ही पक्का. तेरी यही गलती है पिंगी, पता है तुझे? तुने हमेशा प्रीती को गलत समझा, और आप भी समझ रही है, तुझे क्या लगता है कि तो अब प्रीती से मदद मांगेगी, तो वो तुझे ताने कसे की? तुझे नीचा दिखाएगी? ना, बिल्कुल भी नहीं, उल्टा वो तो तेरी मदद करके हमेशा ही खुश होती है, तु ही है जो कभी प्यार से बात नहीं करती है, तुझे यकीन ना हो तो खुद बात करके देख ले, रुक मैं अभी प्रीती को बुलाती हूँ, अरे मां, रुको तु क्या कर रही हो? प्रिती, प्रिती यहाना जरा हाँ मामी जी, कहिए, आपको कुछ चीये था? आरा नहीं मुझे नहीं, पिंकी को कुछ बात करने है तुम से? हाँ हाँ, पिंकी बोलो ना, कुछ चीये था तुम्हें? वो बाबी, आपकी थोड़ी सी मदद चीये थी अरे हाँ हाँ, बोलो ना, क्या मदद चीये मैं त्यार हूँ, बोलो क्या काम करना है, मैं अभी कर देती हूँ I'm sorry पाबी, मैं आपको बहुत गलत समझा प्लीज मुझे बाफ कर दीजे मैंने आपको क्या क्या नहीं कहा, आपको हमेश्या गलत साबित किया पर आपने कभी मुझे अकेला नहीं छोड़ा हमेश्या मेरी मदद की, कभी ताना नहीं मारा और आज आपकी वज़े से मेरी सास मुझे से इतनी खुश है अरे पिंकी, पिंकी रो मात तुम मेरी छोटी बेहन जैसी हो और बेहनों की बीच नोब जुक होती रहती है न रोना बंद करो, चलो, रोना बंद करो अब बताओ, क्या मदद चाहिए और प्रीती की मदद से पिंकी अपनी मौसे सास के लिए इतने अच्छे तौफे और कपड़े लेती है कि जिसे देखकर उसकी सास फूली नहीं समाती उसके बाद से पिंकी ने प्रीती को अपनी भावी से सहली बना लिया था अब उन दोनों की इतनी पटती थी कि जितनी सगी बेहनों की भी ना पटती हो सही कहा है किसे ने जब नानद खुद बहु बनती है तब उसे अपनी भावी की कदर समझाती है